जम्मु कश्मीर के लिप्टेन और गवर्णर स्रिमान मनोच छिना जी केंद्रिय मंत्री मनल के मेरे सहयोगी डॉक्टर जितेंद्र सींजी साउसत में मेरे साथी इसी धर्ती के संतान गुलाम अली जी जम्मु कश्मीर के मेरे पैरे भाई और बहनों दर्ती के स्वर्ग पर आने का ये ऐसाथ ये अनुभूती सब्दों से परे है प्रकृती का ये अनुपम स्वरूप यहवा ये वादियां ये वातावरां और उसके साथ आप कश्मीरी भाई बहनों का इतना सारा प्यार और मुझे बता रहे थे गवनर्जाब के स्ट्रेडियम के बार भी जम्मु कश्मीर के सभी लोग मुझूद है दो सो पिचासी ब्लॉकों से भी करीब एक लाख लोग टेक्नलोजी के जरिये जुड़े हुए है मैं जम्मु कश्मीर के अवाम का आज रिजय से अभिनंदन करता हूँ ये वो नया जम्मु कश्मीर है जिसका इंतजार हम सभी को कई दसकों से था ये वो नया जम्मु कश्मीर है जिसके लिए डॉक्टर शामा प्रशाद मुकर जी ने बलिदान दिया था इस नये जम्मु कश्मीर की आखों में बविश्य की चमक है इस नए जम्मु कश्मीर के इरादों में चुनोतियों को पार करने का होसला है आपके इन मुस्कराते चहरे देश देख रहा है और आज एक सो चालीस करोड देश स्वासी सुकून महसूस कर रहे हैं साथ्यों अभी मनोशिनाजी का भाषन हम सब ने सुना उन्हान इतनी बड़िया तरीके से बातों को रखा विकास की बातों के तरी विस्तार से समझाया शायन उनके भाषन के बाद किसी के भाषन की जरूत नहीं थी लेकिन आपका प्यार आपकी इतनी बड़ी तादाग में हाना लाखों लोगों का जूड़ना आपके इस प्यार से मैं जितना खोस हूं उतना ही कुतग्य भी हूं मोदी प्यार के इस कर्ज को चुकाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा और मैं 2014 के बाद जब भी आया मैंने यही का मैं यह महनत आपका दिल जितने के लिए कर रहा हूं और मैं दिनों दिन देख रहा हूँ कि मैं आपका दिल जितने की दिसा में सही दिसा में जा रहा हूँ आपका दिल मैं जित पाया हूँ और जादा जितने की कोशिश मेरी जारी रहेगी और यह मोदी की गारंटी है मोदी सुज गारंटी और आप जानते हैं मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों अभी कुछ समय पहले ही मैं जम्भू आया था वहां मैंने 32,000 करो 32,000 करो रुपे के इंफ्रास्टर्टर और एजुकेशन से जुड़े प्रोजेस का सुभारम किया था और आज इतने कम अंत्राल में ही आप सब के बीच मुझे स्री नगर आने करके आप सब से मिलने का आउसर मिला है आज मुझे यहां तूरिजम और दिकास से जुड़ी कई परियोजनाओं के सिलान्यास और लोकारपन का सौभा कि मिला है किसानों के लिए क्रिशिक शेत्र से जुड़ी योजनाओं भी समर्पित की गई हैं एक हजार युवाओं को सरकारी नोकरी के नियूक्ति पत्र भी दिये गए हैं विकास की शक्ति परियटन की संभावनाएं किसानों का सामर्थ और जम्मु कश्मीर के युवाओं का नेत्रूत्वा विक्सित जम्मु कश्मीर के निर्मार का रास्ता यहीं से निकलने वाला है जम्मु कश्मीर केवल एक शेत्र नहीं है यह जम्मु कश्मीर भारत का मस्तक है और उंचा उठा मस्तक ही विकास और सम्मान का प्रतीख होता है इसलिए विक्सित जम्मु कश्मीर विक्सित भारत की प्रात्मिकता है साथियों एक जमाना था जब देश में जो कानून लागू होते थे वो जम्मु कश्मीर में नहीं लागू हो पाते थे एक जमाना था जब गरीब कल्यान की योजनाएं पूरे देश में लागू होती थी लेकिन जम्मु कश्मीर के मेरे भाई बेन उनका लाब उनको नहीं मिलता था और अब देखिए वक्तने कैसे करवट बदली है आज यहां स्री नगर से आपके साथ ही पूरे भारत के लिए भी योजनाओं का आरंब हुआ है आज श्री नगर जम्मु कश्मीर ही नहीं पूरे देश के लिए परियतन की नई पहल कर रहा है इसलिए जम्मु कश्मीर के अलावा देश के पचांस से जादा और शहरों से भी हमारे साथ लोग अभी जुड़े हुए है देश भी आज श्री नगर से जुड़ा हुआ है आज यहां से स्वदेश दर्शन योजना के तहट छे परियोजनाएं देश को समर्पित की गई है इसके अलावा स्वदेश दर्शन इसकीम के अगले चरन का भी शुबारम हुआ है इसके तहट भी जम्मू कश्मीर समेट देश के अन्य स्थानों के लिए करीब तीस परियोजनाओं की शुरुवात की गई है आज प्रसाद योजना के तहट तीन परियोजनाओं का लोकारपण हुआ है चवदा और परियोजनाओं को भी लॉंच किया गया है पवित्र हजरत बल दरगा में लोगों की सहुलियत के लिए जो विकास कारिये हो रहे थे वो भी पूरे हो चुके है सरकार ने 40 से जादा ऐसी जगवों की पहचान भी की है जिने अगले दो वर्ष में टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तौर पर विक्सित किया जाएगा आज देखो अपना देश पीपल्स चोईस अभ्यान भी लॉंच किया गया है इससे एक बहुत बड़ा अनूठा भ्यान है देश के लोग आनलाइन जाकर बताएंगे कि ये देखने जैसी जगा है और उसमें जो टॉप पर आएंगे उनके लिए सरकार पसंदिदा लोगों की चोईस वाला स्थान के रुप में उसका परियाटन सल के रुप में विकास करेगी ये जन भागीदारी से मिरने होगा आज से प्रवासी भारतियों को जो दुनिया में रहते हैं न क्योंकि मेरा उनसे आग रहे हैं कि आप डॉलर पाउंड लाओ या ना लाओ लेकिन कम से कम पांच से परिवार जो नो बिल भ दोस्तों को पहुस्ताइज करना और इसलिए कि चलो इंडिया अभ्यान शुरू हो रहा है रह 2017 के तहरे दूसरे देशों में रहने वाले लोगों को भारत आने के लिए प्रेडित किया जाएगा इंडियों जनाओ और अभ्यानों का बहुत बड़ा है जम्मू कश्मीर के आ और मक्सल लेकर काम कर रहा हूं कि मैं जो भी टूरिस इंडिया के भी निकलते हैं उनको कहता हूं आप जाएए लेकिन एक कम मेरा भी करिए और मेरा क्या काम है मैं उनको कहता हूं कि आप यात्रा का जो टोटल बजेट होगा उस मैं से कम से कम पाँच दस परसंट बजेट आप जहां जाते हैं वहां से लोकल कोईन कोई चीजें खरीदे ताकि वहां के लोगों को आए हो उनका रोजगार बढ़े और तभी तुरियम बढ़ता है सिर्फ आए देखे चलेगे नहीं आपको पाँच परसंट दस परसंट कुछ खरीदना चे आज मैंने भी खरीदा सीनगर आए एक बढ़िया चित देखी मन कर गया मैंने भी ले लिया और इसलिए मैं इसके साथ एकोनोमी का बड़ा मजबूत बनाना चाहता हूँ साथियों इन योजनाओं से यहां परियटन उद्यों का भी विकास होगा रोजगार के नए आफसर होंगे मैं जम्मू कश्मीर के मेरे भाई बहनों को इन विकास कारियों के लिए बढ़ाई देता हूँ और अब मैं एक नएक शेत्र के लिए आपको आवान करता हूँ जैसे फिल्म सुटिंग के लिए ये छेतर आप जहर रूपे डॉलर करके लोग आते हैं जी नहीं बेडिन इंडिया के लोग, हमारे स्रीनगर के लोग, अब हमें बेडिन इआ के लिए लोगों को शादी के लिए हाने का मन कर जाए और यहाने के पर BOOKING करें, यहां 3 दिन, 4 दिनॉत लेकर के आए धुम-धाम से कि उस अभ्यान को मैं बल दे रहा हूं कि और साथियों कि जब इरादे नेक हो कि संगल्प को सिद्ध करने का जजबा हो तो फिर नतीजे भी मिलते हैं कि पूरी दुनिया ने है कि कैसे यहां जम्मो कश्मीर में G20 का शांदर रायوجण हुआ कभी लोग कहते थे जम्मु कश्मीर में कौन पारियटां के लिए जाएगा आज यहां जम्मो कश्मीर में पारियटां के सारे टूट रहें अकेले 2023 में ही पिछले दस वरसों में अमरनात जहत्रा में सबसे जहत्री शामिल वूए वेष्ण देवी में स्धालू रिकॉर्ड शंख्या में दर्सन कर रहे हैं विदेसी टुरिस्नों की शंख्या भी पेले से दाई गुला बड़ी हैं अब बड़े बड़े स्टार भी सेलिब्रिटी भी विदेशी मेहमान भी कश्मीर में आये बिना जाते नहीं हैं वाधियों में गुमने आते हैं यहां वीडियो बनाते हैं रील बनाते हैं और वायरल हो रही हैं साथ यो जम्मू कश्मीर में परियटन के साथ ही कुरुशी और कुरुशी उत्पादों की बहुत बड़ी ताकत है जम्मू कश्मीर की केसर जम्मू कश्मीर के सेव जम्मू कश्मीर के मेवे जम्मू कश्मीरी चेरी जम्मू कश्मीरी अपने आप में इतना ही बड़ा ब्रां से अगले पांच वर्षों में जम्मु कश्मिर के क्रिशी सेक्टर में अभुत्पुर्व विकास होगा विशेश तोर पर बागवानी और पशुधन के विकास में बहुत मदद मिलेगी और अभी बहन हमिदा से जब मैं बात कर रहा था पशुपालन को कैसी ताकत मिलने वाली होगी है इसे रोजगार के भी हजारों नए अवसर तैयार होंगे यहां किसानों के खातों में बारत सरकार ने करीब तीन हजार करोड रुपिये किसान सम्मान निदी के तोर पर सीधे बेजे हैं फलो और सबजियों को जादा समय तक सुरक्षित रखने के लिए जम्मु कश्मीर में स्टोर एक समता भी काफी बढ़ाई गई है कुछ दिन पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी बंडारान स्कीम शुरू की गई है इसके तहट जम्मु कश्मीर में भी अनेकों नए गोदाम बनाएंगे साथियों जम्मु कश्मीर आतेज रप्तार से विकास के मार्क पर आगे बढ़ रहा है यहां के लोगों को एक नहीं बल्कि दो-दो एम्स की सुविधा मिलने जा रही है एम्स जम्मु का उद्गाटन हो चुका है और एम्स कश्मीर पर तेजी से काम चल रहा है साथ नए मेडिकल कॉलेज दो बड़े कैंसर अस्पतार शापित किये गए है आयाएटी और आयाएम जैसे आधुनिक शिक्षा संस्तान भी बने हैं जम्मु कश्मीर में दो बंदे भारत ट्रेने भी चल रही है स्रीनगर से संगलदान और संगलदान से बारा मुला के लिए ट्रेन शेवा सुरू हो चुकी है कनेक्टिविटी के विस्तार से जम्मु कश्मीर में आर्थिक गतिविद्या तेज होई है जम्मु और स्रीनगर को स्मार्ट सिटी मनाने के लिए इंफ्रास्ट्रेक्टर के नए प्रोजेक्ट भी लाए जा रहे है आप देखिएगा आने वाले समय में जम्मु कश्मीर की सक्षे स्टोरी पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा आकर्षन का केंद्र बनेगा और आपने जरूर देखा होगा रेडियो पर सुना होगा मैं अपने मन की बात कारकम में जम्मु कश्मीर की उपलब्दियों के बारे में हर बार मोका ले लेता हूँ कुछ नुग कुछ कहने का यहां साप सभाई के अभ्यान यहां का हस्त सिल्प यहां की कारी गरी इन पर मैं मन की बात में लगातार बात करता हूँ एक बार मैंने नदुरू के बारे में कमल ककड़ी के बारे में मन की बात में बहुत विश्थार जे बताया था यहां की जीलों में जगः जगः कमल देखने को मिलते हैं 50 साल पहले बने जम्मुकश्बी क्रिकेटेशो शेटन के लोगों में भी कमल है यह सुकत सयोग है या कुदरत का कोई इशारा कि मीज़ेपी का चिन भी कमल है और कमल के साथ तो जम्मुकश्मिर का गहरत दाता है साथियों जम्मुकश्मिर के युवाओं को हर ख्षेतर में आगे बढ़ाने के लिए हमारी सरकार लगातार काम कर रही है युवाओं के स्किल डेवलप्मेंट से लेकर स्पोर्ट्स तक में नए अवसर बनाए जा रहे है आज जम्मुकश्मिर के हर जीले में आदुने खेल सुविदाय बनाई जा रही है सत्रा जिलो में हां मल्टी परपज इंडर स्पोर्ट हॉल बनाए गए हैं बीते बर्सों में जम्मुकश्मिर ने अनेकों नेशनल स्पोर्ट्स टोड़ामेंट में मेजबानी की अब जम्मुकश्मिर देश की सित्कालिन खेल विंटर गेम्स एक राजदाने विंटर स्पोर्ट्स कैपिटल के रुपे इम्मेरा जम्मुकश्मिर उभर रहा है हाली में हुए खेलो इंडिया विंटर गेम्स में करीब एक हजार खिलाडी देश पर जाए उन्होंने हिस्सा लिया साथ्यों आज जम्मुकश्मिर विकात की नई उचाहियों को छूरा है क्योंकि जम्मुकश्मिर हाट खुल करके सांथ ले रहा है बंदी सोंस ये आज़ादी आर्टिकल 370 हट्टे के बाद आई है दसकों तक सियासी फायदे के लिए कॉंग्रेस और उसके साथ्यों ने 370 के नाम पर जम्मुकश्मिर के लोगों को गुम्रा किया देश को गुम्रा किया 370 से फायदा जम्मुकश्मिर को था या कुछ राजनिदिक परिवार वही इसका लाप उठा रहे थे जम्मुकश्मिर के अवाम ये सच्चाई जान चुकी है कि उनको गुम्रा किया गया था कुछ परिवारों के फायदे के लिए जम्मुकश्मिर को जंजीरों में जकड़ दिया गया था आज 370 नहीं है इसलिए जम्मुकश्मिर के युवाओं के प्रतिवा का पुरा सम्मान हो रहा उन्हें नए आउसर मिल रहे हैं हाज यहां सब के लिए समान अधिकार भी है समान आउसर भी है पाकिस्तान से आये स्वनमार्थी हमारे वालमी की समुदाई के भाईबें हमारे सफाई कनुचरी भाईबें इनको वोट देने का अधिकार सत्तर साल तक नहीं मिला वो अब मिला है वालमी की समुदाई को ऐसी कैटेगेरी का लाब मिलने की वर्षो पुरानी मांग पूरी हुई है अनुसुचीत जन जातियों के लिए बिदान सभा में सीटे आरचित हुई है पद्दारी जन जाती पहाडीय जाती समुदाई गड़ा अब्राहमार और कोली समुदाई को अनुसुचीत जन जाती में शामिल किया गया हमारी सरकार में पंचायत नगरपाली का और निगम नगर निगम में अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षन दिया गया परिवारबादी पार्टियों ने जम्मू कश्मीर के लोगों को दसकों तक इन अधिकारों से मच्चित रखा आज हर वर्ग को उनके अधिकार लोटाए जा रहे हैं साथियों जम्मू कश्मीर में परिवारबाद और प्रश्टा चार का एक बहुत बड़ी भुक्त भोगी रही है हमारी जेन के बैंक इस बैंक को तबहा करने में यहां की पहले की सरकारों ने कोई कोर कसर बाकी नहीं शोड़ी थी बैंक में अपने नाते रिष्टेदारों और भाई बतिजों को भरकर इन परिवारबादियों ने बैंक की कमर तोड़ दी थी मिस मनेजमेंट की वज़े से बैंक इतना घटे में गया था कि आप सभी के हज़नों करोड रुपिये डूब जाने का खतरा था कश्वीर के गरीब अंद्वी का पैसा था महनत कस इंसान का पैसा था आप मेरे भाई बेहनों का पैसा था वो डूबने जा रहा था जेन के बैंक को बचाने के लिए हमारी सरकार ने एक के बाद एक रिफार्म किये बैंक को एक हजार करोड रुपिये की मदद देना भी ताहि किया जेन के बैंक में जो गलत तरीके से बर्तियां हुई थी उनके खिलाब भी हमने सकत कारवाई की आज भी एंटी करप्शन ब्यूरो ऐसी हजारों बर्तियों की जांच कर रही है बीते पांच साल में जम्मू कश्मीर के हजारों नव जावानों को कि पारदर सिता के साथ बैंक में नोकरी मिली है सरकार के निरंतर प्रयासों से आज जेन के बैंक फिर से मजबुत हो गई है इस बैंक का मुनाफा जो डूमने वाली बैंक थी यह मोदी की गारंटी देखिए डूमने वाली बैंक फिर आज उसका मुनाफा सत्रा सो करोड रुपिय तक पहुंत रहा है यह आपका पैसा है आपके हक का पैसा है मोदी तो चौकिदार बनके बैठा है पांक साल पहले बैंक का बिजनेस सबा लाग करोड रुपिय में सिमेट गया था सिरफ सबा लाग करोड अब बैंक का बिजनेस सबा दो लाग करोड रुपिय क्रॉस कर चुका है पाँच साल पहले बैंक में डिपोजिट भी 80,000 करोड रुपे से कम हो गए थे यानि लगबग अब दो गुना होने जा रहा है अब बैंक में लोगों के डिपोजिट भी 70,000,000 करोड रुपे को पार कर गए है पाँच साल पहले बैंक का NPA 11% को भी पार कर गया था अब ये भी कम होते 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 5% के नीचे आ गया है पिछले पाँच साल में जेन के बैंक के शेरों की किमत में भी करीब करीब 12 गुना वृद्धी हुई है बैंक के शेर की जो किमत 12 रुपिय तक धीर गई थी वो अब 140 रुपिय के आसपास पहुँच गई है जब इमांदार सरकार होती है नियत जनता की बलाई होती है तो हर मुश्किल से जनता को निकाला जा सकता है सात्यों आजादी के बाद जम्मु कश्मीर परिवारवादी राजनीती का सबसे प्रमुक्षिकार हुआ था आज देस के विकांच से परैशान होकर जम्मु कश्मीर परिवारवादी लोग मुझ पर व्यक्तिकत हमले कर रहे है ए लोग कह रहे हैं कि मोधि का कोई परिवार नहीं है लेकिन देस इनको करारा जवाब दे रहा है देश के लोग हर कौने में कह रहे हैं मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मोदी का परिवार मैंने जम्मू कश्वीर को भी हमेशा अपना परिवार माना है परिवार के लोग दिल में रहते हैं मन में रहते हैं इसलिए कश्वीरियों के दिल में भी यही है कि मैं हूँ मोदी का परिवार, मैं हूँ मोदी का परिवार, मोदी अपने परिवार को इभी स्वाद देकर जा रहा है कि जम्मू कश्मीर के विकास का अभियान किसी किमत पर नहीं रुकेगा अगले पाँच वर्षों में जम्मू कश्मीर और तेजी से विकास करेगा साथ यो कुछी दिनों में अमन और इबादत का महिना रमजान शुरू होने जा रहा है मैं जम्मू कश्मीर की धर्ती से पूरे देश को इस पवित्र महिने की अग्रिम शुब कामनाए देता हूँ रमजान के महिने से हर किश्य को शांती और सहुवार्थ का संदेश मिले यही मेरी कामना है और मेरे साथियों यह भूमी तो आदी संकराचारिय की तपो भूमी रही है और कल महाशिवरात्री है मैं आपको भी और सभी देश वाच्यों को भी महाशिवरात्री के पावन परवकी अनेक अनेक शुब कामनाए देता हूँ मैं फिर एक बार आज की इन परियोजनाओं के लिए आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और फिर एक बार लाखों की तादाद में जम्मू कश्मीर में आप लोगों के बीच आना आपके प्यार आपका अशिरवार लेना यह मेरे लिए बहुत बड़ा और आपके लोगों काणिस